प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको मिथुन राशि और लग्न वालों के लिए गुरु का राशि परिवर्तन कैसा प्रभाव देगा, इसकी संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। गुरु जो 22 अप्रैल को अपनी स्वयं की जल तत्वीय राशि मीन राशि को छोड़कर मंगल की मूल त्रिकोण राशि मेष राशि में प्रवेश करेंगे, ये आपको आपके जीवन पर किस तरह का प्रभाव देंगे, यहाँ पर जो गुरु और राहु की युति बनेगी इसका कैसा प्रभाव आपके जीवन के लिए बनेगा, इन सभी की जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। किस बात का आपको ध्यान रखना है, कितनी सफलता आपके लिए ये गुरु का परिवर्तन लेके आ रहा है और किन क्षेत्रों में लेकर के आ रहा है, इसकी संपूर्ण जानकारी आइए मैं आपको एक एक करके प्रदान करता हूं। सबसे पहले एक बात आप ये थोड़ा ध्यान रखिए कि गुरु और राहु की युति अवश्य बनने वाली है, लेकिन उसका कैसा प्रभाव पड़ेगा इस पर विस्तार से जानकारी मैं आपको पूर्व की वीडियो में दे चुका हूं, जिसकी लिंक आप यहां आई बटन पर देख सकते हैं, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इसलिए ज्यादा गुरु राहु की चर्चा मैं नहीं करूंगा, मुख्य रूप से गुरु का कैसा प्रभाव अब आपको मिलने वाला है उसकी जानकारी मैं दूंगा। इसके अतिरिक्त मैं प्रभाव बताऊं उससे पहले एक बात और ये समझ लीजिए कि अगर आपको आपका लग्न पता है, आपकी जो लग्न कुंडली होती है उसके आधार पर आपका कौन सा लग्न है अगर ये पता है और उसमें आपका मिथुन लग्न है, तो मैं कहूंगा कि आपको ज्यादा प्रभाव जो मैं बातें बताऊंगा वो मिलता नजर आएगा। अगर लग्न नहीं पता तो फिर आप मिथुन राशि के आधार पर प्रभाव देखिए, ये भी आपको आपके जीवन पर मिलता तो अवश्य नजर आएगा, लेकिन मात्रा थोड़ी कम रहेगी। तो लग्न पता है तो लग्न के आधार पर देखिए, ज्यादा सटीक वही रहेगा। तो बाकी लग्नों के आधार पर भी आपको वीडियो जो है इसी डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में मिल जाएंगी, आप उसमें देख सकते हैं। तो आइए बिना विलंब किए अब मैं आपको प्रभाव बताता हूं। सबसे पहले अगर देखा जाए तो अभी तक गुरु का गोचर आपके लिए दशम भाव में चल रहा था। दशम भाव में गुरु अपनी ही राशि में गोचर कर रहे थे हंस योग का निर्माण करके। वो भी आपके लिए तो अच्छा ही था, उसमें भी कोई खराबी की बात तो थी ही नहीं, क्योंकि दशम भाव में थे तो बलवान थे। अब लाभ भाव में जाएंगे तो भी आपके लिए कोई खराबी वाली बात नहीं है। यानी मिथुन राशि और मिथुन लग्न वालों के लिए गुरु का ये जो गोचर मेष राशि में होने वाला है, इसमें खराबी की स्थिति नहीं आएंगी। गुरु यहाँ पर लाभ भाव में जाकर के अपने शुभ परिणाम ही देने का कार्य करेंगे और लाभ भाव में बैठकर आपके लाभ में वृद्धि करेंगे। किस तरह के लाभ में? तो सभी क्षेत्र के लाभ में, आपके धन, जो सामान्य धन लाभ होता है वो उसमें वृद्धि होगी, आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, आपके अगर मैं कहूँ तो सुख सुविधा का जो प्रभाव है वो बढ़ने वाला है, क्योंकि लाभ भाव आपकी इच्छा पूर्ति का होता है। तो आपकी जिस तरह की इच्छा होगी उस तरह की इच्छा को ये गुरु पूरा करने का कार्य करेंगे। आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट हो या धन में एक अच्छा प्रभाव आपको देखने को मिले, ये प्रभाव यहाँ गुरु लाभ भाव में जाकर आपको अवश्य प्रदान करेंगे। व्यापारियों के लिए समय श्रेष्ठ रहेगा और जो नौकरी पेशा है उनके लिए भी श्रेष्ठ रहेगा, क्योंकि ये गुरु पूरी तरह से आपके लिए शुभ परिणाम देने वाले हैं। तो ऐसे में गुरु का जो परिणाम है वो किसी भी क्षेत्र की आप बात क्यों ना करें, आपको शुभ ही मिलेगा। और आप एक बात तो जानते हैं कि अभी तक तो क्या था कि जब शनि की आपको पूर्व में ढैया चल रही थी, जब शनि अष्टम भाव में थे इस वर्ष के प्रारंभ के पहले, तो उसमें आपको अच्छा परिणाम नहीं मिल रहा था। फिर शनि अस्त के बाद अब पंद्रह अगस्त, पंद्रह मार्च से जब शनि का प्रभाव थोड़ा बढ़ना चालू हुआ तो उससे भी आपके लिए तो अच्छा परिणाम बन रहा है। ऐसे में यहाँ लाभ भाव में बैठे गुरु आपको अच्छा प्रभाव प्रदान करेंगे, लाभ में वृद्धि करेंगे और राहु के साथ जरूर रहेंगे। तो राहु के साथ मैंने क्या कहा कि राहु के साथ गुरु का गोचर राहु को बलवान करेगा लेकिन गुरु को कमजोर कर देगा। तो राहु के फल से भी आपको लाभ तो आकस्मिक मात्रा में, अधिक मात्रा में होने वाला है, लेकिन गुरु कमजोर हो जाने से जो गुरु के भाव है यानी सप्तम भाव और दशम भाव, इस पर कुछ नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। जैसे इस समय पर आपका मन आए कि आपको कार्य बदलना है, आपके मन में आए या मतलब जैसे सप्तम भाव पार्टनरशिप का भी है, या तो आपके मन में आए या परिस्थिति कुछ ऐसी बन जाए कि आपको अपना कार्य बदलना पड़े, चेंज करना पड़े, ये सब बातें प्रारंभ में हो सकती है। जीवन साथी से मतभेद हो जाए प्रारंभ में, या पार्टनरशिप में कार्य है तो पार्टनर से कोई मतभेद या मन मुटाव वगैरह हो जाए, तो ये बातें गुरु राहु होने से बन सकती है, क्योंकि गुरु आपकी कुंडली के सप्तम भाव और दशम भाव के स्वामी है। तो जिन भावों में गुरु की राशि आती है उनके प्रभाव में थोड़ी कमी आ जाएगी। अब अच्छी बात यह है कि लाभ भाव में है तो अन्य लग्न अन्य राशि के कंपैरिजन में आपके लिए इसका सर्वाधिक नकारात्मक प्रभाव जो है वो कम रहेगा। जहां अन्य लग्न आदि के लिए ज्यादा परेशानी इसकी मिलती, आपको एकदम नगण्य न के बराबर इसका नेगेटिव असर मिलेगा, पॉजिटिव ही असर आपको ज्यादा मिलेगा, जो एक अच्छी बात है, आपको सकारात्मक प्रभाव देने वाला है गुरु का गोचर रहेगा। राहु के साथ होने से भी बस कोशिश ये कीजिएगा कि आपके मन में आ सकता है लोभ और लालच की प्रवृत्ति, और उसके कारण आप अधिक धन कमाने के चक्कर में कई बार अपना ही नुकसान करवा ले या कुछ समय तो धन कमा ले गलत मार्ग से भी, लेकिन वो आपको बाद में परेशान कर सकता है, तो उससे बचना है। मार्ग सही ही हो और धन कमाने के लिए आप प्रयास करेंगे तो शुरुआत में मेहनत के बाद आप ये देखेंगे कि गुरु आपको अच्छी मात्रा में धन का लाभ करवाएंगे। गुरु यहाँ लाभ भाव में बैठ करके शुरुआत में जब तक जून का महीना रहेगा तब तक गुरु राहु में डिग्री वाइज थोड़ी सी दूरी इतनी ज्यादा नहीं रहेगी, लेकिन जुलाई के महीने से ही प्रारंभ से ही गुरु का जो गुरु और राहु में डिफरेंस है दूरी का, अंशों का, वो बढ़ जाएगा और वो अंश दूरी बढ़ने से दोनों में जो नकारात्मक प्रभाव है गुरु के और कम हो जाएंगे, गुरु में मजबूती आ जाएंगी और वो गुरु मजबूत होकर के आपके लाभ में कई गुना अधिक वृद्धि करेंगे। आपके जीवन में एक सफलता का प्रभाव जो है ये गुरु देने का कार्य करेंगे। अब ये प्रभाव मतलब कहा जाए तो आपके लिए अच्छा है और जैसा मैंने कहा कि आपकी इच्छाओं को पूरा करने वाला ही प्रभाव रहेगा, तो ये अच्छी बात है। इसके साथ में अब गुरु की दृष्टियां जहां जहां पड़ेंगी उसमें भी आपको अच्छा प्रभाव देखने को मिलेगा। जैसे गुरु की दृष्टि पांचवी दृष्टि है कुंडली के तीसरे भाव पर पड़ेगी। तीसरा भाव जो होता है पराक्रम का होता है, मेहनत का होता है। ऐसे समय पर आप कुछ पराक्रम करें, कुछ मेहनत करें, सही दिशा में कर पाएंगे और सही दिशा में पराक्रम मेहनत करके अच्छी सफलता भी आप अर्जित कर पाएंगे, क्योंकि गुरु का पॉजिटिव प्रभाव आपको सही मार्ग पर आगे बढ़ाएगा। यहाँ पर छोटा जो तीसरा भाव है छोटी मोटी यात्राओं को भी बताता है, तो छोटा परिवर्तन इस समय अवधि पर हो सकता है जो आपके लिए सकारात्मक रहे, धन लाभ बढ़ाने वाला सिद्ध हो। इसी गुरु का प्रभाव पंचम भाव पर भी पड़ेगा। पंचम भाव से संतान का विचार किया जाता है। अगर जिनका विवाह नहीं हुआ है तो उनको संतान की प्राप्ति हो जाए, इस तरह का प्रभाव है। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के समय पर अच्छा समय रहेगा। कोई भी मतलब अच्छा ज्ञान शिक्षा अर्जित करना चाहते हैं तो वो इस समय पर कर पाएंगे। गुरु का प्रभाव पंचम भाव पर होने से संतान संबंधी या संतान को लेकर के कोई चिंता थी, आपकी संतान को कोई चिंता थी, तो वो चिंता भी अब आपकी दूर होने वाली है। और कहीं ना कहीं इस गुरु के प्रभाव से एक जो सकारात्मक असर है आपके जीवन में वो आने वाला है। इसके बाद गुरु की जो दृष्टि है वो सप्तम भाव पर पड़ेंगी। सप्तम भाव व्यापार का है, पार्टनरशिप का है, जी वैवाहिक जीवन को भी दर्शाता है और जीवन साथी के स्वभाव आदि को भी दर्शाने का काम करता है। ऐसे में गुरु की दृष्टि इस पर पड़ेगी तो वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी, वैवाहिक जीवन अच्छा बना रहेगा। गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पर होने से व्यापार करने वालों को व्यापार में अच्छी सफलता मिलेगी। इसी समय अवधि पर कोई पार्टनरशिप में कार्य आप करना चाहते थे तो वो समय आपके लिए अनुकूल बन जाएगा, पार्टनरशिप में आपको लाभ होगा, ये सब प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। और गुरु यानी मजबूत रहेंगे। हाँ, जिनका विवाह नहीं हुआ, विवाह के लिए प्रयास कर रहे थे तो उनके विवाह के भी श्रेष्ठ योग बन जाएंगे। और इस गुरु के गोचर में संतान के लिए, विवाह के लिए जो मजबूत प्रभाव मिल रहा है वो आपको मिल पाएगा। अब अभी तक आप सुन पाए कि हाँ सब अच्छी बातें मैंने बताई, लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है, जितनी भी मैंने बातें बताई ये दो बातों पर निर्भर करेंगी। एक, आपकी कुंडली में गुरु की स्थिति कैसी है। अब मान लीजिए आपकी कुंडली में गुरु पहले ही कमजोर अवस्था में बैठे हैं, मैंने इतनी बातें बताई लेकिन वो आपको इतना असर नहीं दे पाएंगी। क्यों? क्योंकि गुरु स्वयं से ही कमजोर है। इसके बाद दूसरे नंबर की बात यह है कि गुरु आपको तभी प्रभाव दे पाएंगे जब आपकी दशा आदि भी अच्छी चल रही हो। जैसे मैंने कहा संतान का आपको संतान का सुख मिल जाए। अब आपकी कुंडली में समझिए संतान देने वाली जो दशाएं होती है वो नहीं चल रही है, इस तरह का प्रभाव नहीं बन रहा, तो उसके लिए आपको परिणाम नहीं मिल पाएगा। आपका विवाह नहीं हुआ, आप विवाह के लिए प्रयास कर रहे, गुरु का गोचर तो आ गया लेकिन विवाह की दशाएं आपको नहीं चल रही है, तो ये तय है कि आपको इस समय अवधि पर जो विवाह के लिए प्रभाव मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाएगा और ऐसे में देरी का सामना आपको करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं आपको ये कहूंगा कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी कुंडली की दशा आदि किस प्रकार की है, कुंडली में गुरु की स्थिति किस प्रकार की है। वो अगर बलवान है, गुरु अच्छी स्थिति में है या स्वयं बलवान है, दशा आदि भी अच्छी चल रही है, निश्चित ही आप देख पाएंगे दशा अंतर्दशा के प्रभाव से जो भी आपकी इच्छा होगी, जिस क्षेत्र में आप प्रयास करेंगे वहां पर आपको गुरु अच्छा परिणाम दे पाएंगे और आपके लिए पॉजिटिव असर देखने को मिलेगा। अब गुरु जहां तक कमजोर की बात है, गुरु कमजोर रहेंगे तब तक आपको यह करना है कि गुरु को बलवान करना है। सबसे अच्छा तो ये रहेगा इस समय अवधि पर आप गणेश जी की अधिक से अधिक पूजा करें या फिर आप प्रत्येक गुरुवार को विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें या उसका श्रवण किया करें। आप देखेंगे इस वर्ष पर्यंत आपको इस गुरु का जो अच्छा प्रभाव मिलने वाला है ये बहुत अच्छी मात्रा में मिल पाएगा और ये प्रभाव अगले मई तक है 2024 के, तो मई 2024 यानी 13 महीने का जो समय है ये आपके लिए गोल्डन समय बनकर के उभरेगा। भाई इस समय पर आप गुरु को और बलवान कीजिए, अपनी कुंडली के आधार पर कुछ कमजोरी आती है उसके अनुसार उपाय कीजिए, आप देख पाएंगे कि परिणाम आपको और अच्छा मिलेगा और जो भी इच्छा है आपकी, जो भी आपकी मनोकामना है वो भी पूरी अवश्य हो जाएगी। तो उम्मीद है आपको मैंने जो गुरु का प्रभाव बताया है ये आपको अवश्य प्राप्त भी होगा और आप इसको जान करके प्रसन्न भी हो गए होंगे। हाँ, इस समय गुरु राहु साथ में रहेंगे तो थोड़ा सामान्य स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए, जो एक सामान्य सी बात है जो आपको रखना ही है। गुरु सप्तम भाव के स्वामी है तो अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी थोड़ा ध्यान रखिएगा तो अच्छा रहेगा। बाकी गुरु बचाव कर रहे हैं तो आपके लिए पूरी तरह से पॉजिटिव है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होंगी। आप इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।